दोस्तों मुकाबले के समाप्त होने के बाद रोहित शर्मा ने गिया कुछ ऐसा जिसने जीता सभी लोगों का दिल। जेहां दोस्तों भारत और होंकों के बीच मुकाबले में भारत की टीम 192 रनों का बचाव करते हुए गेंदबाजी करने जब उतरी तो वीरोधी टीम को 152 रन पांच विकेट के नुकसान पर ही रोक दिया और 40 रनों से इस मुकाबले को जीत लिया जिसके बाद जीत दर्श क गले मिलते हुए दिखाई दिये जैसा कि आप पीछे तस्वीरों में भी देख सकते हैं तो दोस्तों आपको क्या लगता है रोहित शर्मा और वेराट कोहली में से बेहतर बल्लेबास और कप्तान कौन है अपनी राय कॉमेट करके जरूर बताए और ऐसे ही शांदार खबरो के लिए हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें